बहुत बुरा फील होता है कि हमारे गाँव का रोड नहीं बन पा रहा है। हम लोग कई बार इसमें पैर भी चला जाता है, पूरा ड्रेस गंदा हो जाता है।
जी।
जाने लायक ना साइकिल निकल पाता है, ना बाइक निकल पाती है, ना कोई भी अन्य गाड़ी नहीं निकल पाती है यहाँ पे।
बेटा आपको कैसा लगता है, कैसे आते जाते हो आप?
बहुत गंदा स्मेल बहुत आता है और इधर से जाने से बिल्कुल मन नहीं करता लेकिन आते हैं मजबूरी है।
मजबूरी है। कभी गिरे भी हैं ऐसे
हाँ बहुत बारिश में पूरा सड़क एकदम से ख़राब हो जाता है।
बारिश में? अभी ही अभी हालत ख़राब है तो बारिश में।
बारिश में पूरी तरह इस अभी इस बारिश में बहुत हालत ख़राब हो जाता है और इससे ज़्यादा।
अब ये हम इस वक्त जहाँ खड़े हुए हैं, ये आप देख सकते हैं, ये मुख्य मार्ग को जोड़ता है, ये गांव का मुख्य द्वार है समझ लीजिए। और ये जहां हम इस वक्त खड़े हुए हैं इससे ठीक 50 मीटर की दूरी पे प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत सड़क गई हुई है, रोड है, उसी रोड से ये मुख्य मार्ग जाके जुड़ता है। अब इसकी कंडीशन आप देख लीजिए, हम यहाँ खड़े हुए हैं, यहाँ से करीब 30 मीटर पीछे भी हमारे सेम यही कंडीशन है। यहाँ तक तो ठीक है, चलिए कोई भी इसके बचाव करके आ सकता है, गांव के अंदर प्रवेश कर सकता है, लेकिन यहाँ से आप ये कंडीशन देख लीजिए किस तरह की रोड है। किसी भी गांव को, जो गांव के सड़कें होती हैं उसे खूबसूरत बनाती हैं, जब कोई उस गांव में प्रवेश करता है तो वही रास्ता होता है, अपनी गाड़ियां या जैसे भी आने जाने का मार्ग अगर सही है तो ही गांव में लोग जाके पहुंच सकते हैं आराम से। अब आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन, खड़ंजा लगा हुआ है, आप देख रहे हैं यहाँ खड़ंजा लगा हुआ है, लेकिन पानी का बहाव कहीं ठीक जगह से ना हो पाने के कारण नाली का निर्माण भी हो चुका है, आगे गांव में नाली निर्माण आया हुआ है। ग्रामीणों का कहना यह है कि यहाँ जो ठीक ये सामने जो दिख रहा है यहाँ पे घूर गड्ढा, यहाँ पे सात बिस्वे का तालाब था जिसे पाट दिया गया है, यानी उस तालाब को ख़त्म कर दिया गया। किसी भी गांव में जो ग्राम समाज की जगह होती है वो इसीलिए होती है कि कहीं जो घूर गड्ढे होते हैं या तालाब होता है उसमें पूरे गांव के पानी का निकास होता है और उसी में जाके पानी इकट्ठा होता है, जिससे गांव का सौंदर्यीकरण बढ़ा रहता है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये है कि यहाँ गड्ढे को अगर पाट दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि इनके गांव में आने जाने का रास्ता इतना दयनीय हो चुका है कि हम लोग भी बड़ी मुश्किलों से गांव पार करके आए हैं। अभी आपको ले चल रहे हैं वहाँ पे, यहाँ ग्रामीण कुछ हैं, आइए पहले इनसे जान लेते हैं। ये इस हालत में कब से है आपकी ये सड़क?
ये लगभग ग्यारह साल हो गया इसको इस हालत हाँ।
11 साल, यानी प्रधानी का दो कार्यकाल पहले जा चुका है।
हाँ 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 जा चुका है।
क्यों ऐसी पोजीशन में है?
पोजीशन ऐसा है कि इसको ये ज़बरदस्ती के अनुसार से और कुछ ये सरकारी कार्यवाही के अनुसार से लेन देन के अनुसार से ये गड्ढा पाट ली गई है।
अच्छा।
हाँ और ये ही यानी सा ग्राम सामाजिक गड्ढा था।
हम्म।
हमने ये सुंदरीकरण हेतु आया था इसमें बजट, लेकिन फिर भी इसको किया नहीं गया।
तो इसलिए पानी पूरे गांव का ये सड़क पे ही बहता है।
हाँ, सड़क पर ही बहता है।
तो इतनी दयनीय स्थिति में है, आप लोग कैसे आते जाते हैं, कैसे निर्वाह करते हैं?
अब यही परेशानी के वजह से किसी तरह से दीवार के किनारे पकड़ कर उसी दीवार से लोग आते जाते हैं। पशुओं हैं, पशु हैं जैसे उसी पानी में ही आते जाते हैं। बाई चांस अगर कोई दैनिक आपदा आ जाती है तो सड़क पर ही गाड़ी खड़ी करके मरीज़ को या बाहर ले जाना पड़ता है, तब मरीज़ को लोड करके तब कहीं लेकर जाना पड़ता है।
बच्चों के पढ़ने के लिए, स्कूल जाने के लिए कौन सा रास्ता है?
हाँ हाँ, अब यही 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 रास्ता है,
यही रास्ता है।
इसी से आते जाते हैं।
इसी से आते जाते हैं। सड़क साइकिल किसी तरह से लेकर आते हैं उठा के यहाँ पर करके तब रोड पर अपना जाते हैं वो पढ़ने के वास्ते, है ना।
रिश्तेदार वगैरह आते होंगे तो कैसा आप लोगों को लगता होगा?
अगर रिश्तेदार वगैरह आते हैं तो सड़क पर अपना गाड़ी वहीं खड़ी कर देते हैं, पैदल गांव में आते हैं और वो पैदल किसी रास्ते से इसी रास्ते से अपन आकर और दीवार के किनारे से होकर पकड़ कर जाते हैं बचाव करके।
गाड़ी रोड पर खड़ा कर
तो ये जो ऐसी कंडीशन है, इसके लिए आप लोगों ने कुछ इसके लिए आवाज़ नहीं उठाई, ग्राम प्रधान ने कुछ नहीं किया, या फिर कहाँ से दिक्कत कहाँ आ रही है?
वो नहीं, ग्राम प्रधान ने यानी इस उस वक्त किया था तो इसमें डीएम एसडीएम आए थे, या गड्ढा खोदने का ही निर्णय लिए थे वो।
हम्म। हम्म हम्म।
निर्णय लिए थे, लेकिन खोदने के अनुसार वो कुछ दिन तक पड़ा रह गया। कुछ दिन उसके अनुसार से वो जब ये कुछ दिन पड़ा रह गया, महीना दो महीना, तो उसको ये लगा के अपना मिट्टी ला के ये इसका पटाई कर लिया।
अच्छा, आपका क्या कहना है भैया?
हाँ, जिसमें
भैया इसमें सब लोग मिले हुए हैं डी एम एस डी एम सब लोग कई बार अप्लीकेशन गया कोई सुनवाई नहीं।
हाँ,
हम्म।
हाँ सब लोग के ऊपर कार्रवाई होना चाहिए बराबर।
हम्म हम्म।
हाँ।
इस बीच में मतलब कब तक आपको याद है कि इसके ऊपर कुछ कार्रवाई हुई है?
अब आज के लगभग पाँच साल पहले, छः साल पहले इसे इसका कार्रवाई था।
मैं तो देखा नहीं चार पाँच साल हुआ।
हाँ, पाँच साल पहले ही, छः साल पहले इसका कार्रवाई हुआ था।
काका, आप भी इसी गांव के हैं?
नपा था।
अब यही गाँव जनबे करो।
तो ये इस कंडीशन में क्यों है? ये मुख्य मार्ग है आपके गांव का, आप गांव के बुजुर्ग हैं, कैसा प्रतीत होगा होगा जब कोई आता होगा आपके गांव में?
अब वह गड़ा हाँ। अरे क्यों बड़ा तकलीफ़ है गाँव भरे का।
हम्म।
हाँ वो गड्ढा खोद जाए बस।
पूरे गांव का पानी उसी गड्ढे में। सुना यहाँ तालाब भी लोग बता रहे हैं, आपको याद है तालाब था यहाँ पर?
वो जात रहा। हाँ रहा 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 रहा। हाँ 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 खूब।
अच्छा। हम्म।
खूब ढंग से याद है।
तो इसमें कहाँ किसकी गलती हो रही है? क्या आपके ग्राम प्रधान कुछ नहीं कर रहे हैं या फिर अधिकारी लोगों की ये मिली भगत है?
एमा Gram pardhan गलती रहा।
अच्छा, पुराने प्रधान जो थे।
अब और का नवा
पुराने प्रधान जो थे
जी।
जी।
उन्हीं की ये
अच्छा, नए प्रधान जो आपके हुए हैं उनका क्या कहना है? वो उनके पास आप लोगों ने कुछ अपना ये विप-, आ, जो तकलीफ है, वेदना है, वो लेके गए आप
उनका कहना है कि हाँ।
हाँ वो के हाँ कहा गए।
लोग? तो क्या हुआ?
तो कहीं कि का बोलते दरखास्त दो और हमें ऑर्डर मिले हम काम कराई।
हम्म। अच्छा, तो दरखास्त दी गई है कहीं?
हाँ दी गई।
कहाँ कहाँ दी गई है?
अब तो शायद डी एम ओ के पास है।
डीएम के पास है एसडीएम के पास है।
डीएम एसडीएम सब जगह पे आप लोगों ने एप्लीकेशन दे रखी है, फिर भी कोई कार्रवाई हुई नहीं है।
हाँ नहीं हुई।
आपको कुछ याद है कितना दिन पहले दिया गया था?
अरे उतना नहीं याद है याद।
ये हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स भी हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं, छात्र हैं, छात्रा है। बेटा कैसा प्रतीत होता है जब इस रोड से आते जाते हो आप?
बहुत बुरा फील होता है कि हमारे गाँव का रोड नहीं बन पा रहा है। हम लोग कई बार इसमें पैर भी चला जाता है, पूरा ड्रेस गंदा हो जाता है।
जी।
जाने लायक ना साइकिल निकल पाता है, ना बाइक निकल पाती है, ना कोई भी अन्य गाड़ी नहीं निकल पाती है यहाँ पे।
बेटा आपको कैसा लगता है, कैसे आते जाते हो आप?
बहुत गंदा इस स्मेल बहुत आता है और इधर से जाने से बिल्कुल मन नहीं करता लेकिन आते हैं मजबूरी है।
मजबूरी है। कभी गिरे भी हैं ऐसे
हाँ बहुत बारिश में वो पूरा सड़क एकदम से ख़राब हो जाता है।
बारिश में? अभी ही अभी हालत ख़राब है तो बारिश में।
बारिश में पूरी तरह इस अभी इस बारिश में बहुत हालत ख़राब हो जाता है और इससे ज़्यादा।
बेटा आप क्या कहोगे, कब से आते जाते हो इस रोड पे?
सर बहुत दिनों से आते जाते हैं हम लोग।
तो कैसा लगता है, आप पैदल आते हो या साइकिल से आते हो?
सर बस से आते हैं।
तो कैसे निकलते हो घर से?
वहाँ पर बस आती है तो यहाँ इधर से जाते हैं हम लोग।
तो कभी गिरे भी हो यहाँ?
यस बारिश होती है तो पूरा पानी भर जाता है रोड पर।
अच्छा,
शूज़ में पानी चला जाता है इतना भर जाता है पूरा।
सब गंदा है, तो क्या चाहते हो आप लोग?
बन जाए और।
बने और क्या।
तो देखा आपने इस गांव की क्या कंडीशन है, कैसे लोग आते जाते हैं। जैसे आ, हर एक ग्रामवासी ने अपनी वेदना, अपनी जो तकलीफ़ है वो जताई है कि किस तरह से आ रहे हैं हम गांव में, कैसे आते जाते हैं। और प्रधान को भी कुछ लोगों ने घेरा है। तो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सुधाकर सिंह, इस ग्राम सभा के प्रधान, कि आखिर ये दुर्दशा गांव की क्यों है। सुधाकर जी ये बताइए कि इस गांव की इतनी बुरी कंडीशन क्यों है, आने जाने का रास्ता क्यों रुका हुआ है?
दरअसल देखे हैं सामने भी वहाँ एक गड्ढा था सात बिस्से का।
जी।
तो पूर्व प्रधान जो एमडी सिंह हैं उनके कार्यकाल में उन्हीं आदमियों के द्वारा पैसा वैसा लेकर कि पता नहीं कैसे कब्जा करवा दिया गया।
अच्छा।
गड्ढा पूरा पट गया।
हम्म हम्म।
अब उसका पानी निकलने का कोई विकल्प नहीं है।
सात बिस्वे का तालाब था वो अभी तो फिलहाल वहाँ गाय भैंस ये सब बांधी जा रही हैं।
सात बिस्से का तालाब था, कुछ नहीं है, वहाँ पर न्यू पड़ गया, पूरा पट गया है उन्हीं के कार्यकाल में।
जी। हम्म।
अब कैसे दिए, उनके आदमी थे, पैसे लेकर दिए कि क्या करके दिए, लेकिन अपने आदमी को दे दिए, पूरा पट गया।
जी।
वो प्रधान थे, जब पट रहा था ट्राली लगा, मिट्टी गिरने लगा, कुछ लोगों ने आवाज़ उठाया, उनके घर पर गए कि गड्ढा पट रहा है, पानी कहाँ जाएगा, पानी कहाँ जाएगा, तो भग गए गोंडा। उस समय उनका मकान गोंडा में था, वहीं पर रहते थे अक्सर, वहाँ चले गए। जब पट वट गया उसके बीस दिन बाद लौटे वहाँ से। तो पहले लोगों के यहाँ पानी कम जैसे उपयोग होता था, नल वल से चल चलाते थे, इस समय मोटर चल गया है, पानी ज़्यादा उपयोग हो रहा है तो गड्ढे पर रोड पे आ रहे हैं पानी, तो कीचड़ ज़्यादा हो रहे हैं, तो कोई रास्ता नहीं है पानी निकलने का। और जब तक वहाँ पर तालाब नहीं खोदा जाएगा, गड्ढा जो पुराना गड्ढा था जब तक वो खुद खुदाई नहीं होगा तो कोई विकल्प नहीं पानी निकलने का।
आपको प्रधान आपको प्रधान बने हुए लगभग एक साल होने को हैं।
एक साल हो गया जी।
अब इस एक साल में आपने ग्रा, ग्राम सभा में विकास हेतु क्या क्या काम किया है?
ऐसे अभी एक साल हुआ है चुनाव का, और हमारी ग्राम सभा बहुत छोटी है, बजट हमारे यहाँ बहुत कम है। उसमें ये पंचायत भवन आप देख रहे हैं, शौचालय है, और एक दो खड़ंजा रिपेयर उपेयर हुआ है, कहीं जैसे शुद्ध जल पे कर सरकारी नल वल हुआ, इसका काम हुआ है।
जी।
ऐसे छोटे छोटे काम, स्कूल में कुछ मरम्मत का काम हुआ है, ये सब काम हुए हैं। और वो टॉयलेट वॉयलेट बना है स्कूल में, छोटे छोटे ऐसे काम हुए हैं।
हम्म।
छोटा सा गांव है, बजट बहुत कम है हमारे यहाँ।
सामूहिक शौचालय आपके गांव के बाहर, ग्राम सभा के बाहर बनाई गई है, ऐसा क्यों?
जी। सामूहिक शौचालय हमारे यहाँ आया था पिछले पूर्व प्रधान जो इंद्रजीत सिंह थे उनके कार्यकाल में, तो उन्होंने एक व्यक्तिगत ज़मीन पर निर्माण करवाने लगे, जबकि हमारे यहाँ काफ़ी ज़मीन है ग्राम समाज की, तो ऐसा ना करके थोड़ा बंदरबाट करने के चक्कर में वो व्यक्तिगत ज़मीन में बनवाने लगे, घर में बनवाने लगे कि जैसे हम कम मटेरियल में कम सामान में बना लेंगे, कोई उपयोग तो करेगा नहीं, हम ही को करना है, कोई बोलने नहीं जाएगा।
जी। जी। हम्म।
और ऐसे यहाँ रोड पर जैसे हमने बनवाया है, ये देखिए पिंक शौचालय बनवाया है, बहुत कम पैसों में बना है, लेकिन क्वालिटी आप इसका देखिए, पंचायत भवन है, गुणवत्ता आप खुद ही देख सकते हैं, तीन एक के मसाला से पूरा बना है ये।
हम्म हम्म। क्या गुणवत्ता है इसकी? जी।
और हम कोई भी लेबर मिस्त्री रखते हैं, मना करने नहीं आते हैं कि मसाला आपको कैसा बनाना है, कैसा करना है, वो ये कह देते हैं कि आपको ये बनाना है, ड्राइंग दे देते हैं, आप बनाइए।
ये आप पंचायत भवन बता रहे हैं अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, निर्माण हो रहा है इसका।
जी। जी, इसका जो है गुणवत्ता वास्तव में इसमें हमने जो मानक है उससे ज़्यादा किया है।
इसका इसकी गुणवत्ता के बारे में बताएं, क्या क्या होनी चाहिए और क्या आप कर रहे हैं? जी।
जैसे सरिया जो भी लगना था उसका हमने जितना मतलब हमारे एस्टीमेट में था उससे ज़्यादा हमने डलवाया सरिया। हमने जेई साहब को फ़ोन किया कि हमारा सरिया बिछ गया है, आकर देख लीजिए। कहीं नहीं नहीं ठीक है आप करवाइए। हम कहीं नहीं आइए, यहाँ पर आए, वो सीढ़ी पे नहीं चढ़ रहे थे, हमने ज़बरदस्ती ये सीढ़ी देख रहे हैं इस पर हमने चढ़वाया छत पे, कहा आप जाकर सरिया देख कर आइए।
जी।
और जो टाई बीम लगा है, आप लगभग पूरे ब्लॉक में पूरे अगर पंचायत भवन में जाएंगे पूरे ब्लॉक के, तो आपको नौ इंच का टाई बीम मिलेगा। लेकिन हमने एक बार शटरिंग वाला बांध दिया था नौ इंच पे, हमने तोड़वा दिया, हमने कहा कि चौदह इंच का करिए लटक बीम।
यानी आपने चौदह जो मानक है, मानक के अकॉर्डिंग किया आपने काम।
जी। जी। मानक से ज़्यादा किया, मानक में नौ इंच है, हमने मानक से भी अच्छा किया।
अच्छा। तो इस जो अभी डुड़वा गांव जो आपने देखा, आप भी देख रहे हैं, आप आते जाते भी हैं और आप खुद भी उस तकलीफ़ को महसूस किए होंगे, तो इसका इसके निवारण के लिए आप क्या करने वाले हैं और क्यों नहीं हो पाया अब तक इसका निवारण?
जी। जी जी। हाँ, तकलीफ निवारण के लिए जैसे वहाँ पर तालाब अभी पानी निकलने का कोई रास्ता मिल जाए, कोई विकल्प मिल जाए, जो तालाब पुराना है उसकी खुदाई विकल्प पिछले पिछले तहसील दिवस में खुद ही गए थे, डीएम साहब के पास हमने एप्लीकेशन दिलवाया है, उन्होंने आश्वासन दिया है कि तालाब खुदवाएंगे, क्योंकि अभी जो विपक्षी बोल रहे थे पूर्व प्रधान एमडी सिंह जी इन्होंने पटवाया है, वो अभी ऐसे कह रहे हैं लेकिन जिस दिन हम काम लगवाएंगे तो मारपीट का नौबत आ जाएगा।
जी। तो विकल्प वो कौन लाएगा? आप ही, आप ग्राम प्रधान हैं। जी।
ऐसा ऐसा कई बार आया है। तो हम सोच रहे हैं जो भी काम हो शासन प्रशासन के द्वारा हो, एक बार तालाब खुद जाए, उसके बाद में रोड और नाली बनवाना
तो तहसील दिवर पे जो आपको डीएम की तरफ से आश्वासन दिया गया है, वो कितने दिनों का दिया गया है, कब तक हो जाएगा?
दिया गया, बोले हैं कि बहुत जल्द ही करवा देंगे। तो, तो मतलब जिनके माध्यम से हमने दिलवाया वो उन्होंने कहा कई बार दिए हैं, हमेशा ये होता है। तो डीएम साहब ने कहा नहीं, इस बार तत्काल होगा, काम होगा आपका।